हेलो फ्रेंड्स, आप देख सकती है मैं आपके लिए एक नया प्लांट लेकर आया हूँ। मैं हूँ आपका Ayan. Welcome to tree lover Ayan.
नया प्लांट देखने के लिए अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बजा दीजिए नोटिफिकेशन के लिए। फ्रेंड्स, ये है रूबिजिनोसा फाइकस और इसे Australian Ficus भी बोलते हैं और नर्सरी वालों ने इसे माइक्रोकार्पा भी बोलते हैं। देखिए, मैं इसे कटिंग से ग्रो किया था और कुछ ही दिन पहले इसे ट्रंक चॉप किया था। अभी तीन ब्रांच मुझे मिला है, तो मैं इसे तीन ब्रांच के ऊपर काम करेंगे। पहले ये जो दो ब्रांच आप देख रही हो लेफ्ट राइट, इसे मैं जिगजैग शेप दूंगा और जो कि ऊपर ब्रांच है उसे लीडर ब्रांच मानकर चलेंगे। तो चलिए पहले इसे wireing कर लेते हैं। इस तरह सा ये जो देख रही है आप, बहुत छोटा ब्रांच है, ग्रीन पार्ट भी है, तो मुझे थोड़ा स्लैक करके इसे wireing करना पड़ता है। और इसे ये भी बहुत अच्छा wireing सह लेती है इस प्लांट, देख सकते हैं आप। मैं इस तरह सा wireing कर ली। अभी इसे थोड़ा जिगजैग शेप भी दे दूंगा। तो यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये प्लांट बहुत अच्छा दिखेगा कुछ ही दिनों, कुछ ही महीने के बाद। देखिए, इसको मैं इस तरह सा जिगजैग बना लिया। ये मेरा लेफ्ट ब्रांच और राइट ब्रांच दोनों रह गए और एक इसको मैं ऊपर की ब्रांच बना के थोड़ा डिजाइन कर दूंगा। ये जो प्लांट है ये बहुत हार्डी प्लांट है फ्रेंड्स, तो आप इसे इजीली ग्रो कर सकते हैं कटिंग से। और ये भी बहुत कम वाटर की ज़रूरत होती है, बिना केयर भी ये बहुत जल्द ये ग्रो कर जाता है फ्रेंड्स। आप देख सकती है अभी मैं इसे wireing के कैसा शेप दे दिया, पहले से कैसा था और अभी मैंने ट्रंक चॉप करने के बाद इस तरह सा ग्रो हुआ था। तीन ब्रांच को लेकर मैंने प्लांट तैयार कर ली। मैं फ्रेंड्स इसी प्लांट को मेरा जो काउ डंक मैनर है, लिक्विड फर्टिलाइज़र ही दिया था और कुछ नहीं दिया था। फिर भी देखिए कितना अच्छा एवरग्रीन प्लांट है फ्रेंड्स। मैं चारों तरफ से आपको इसका व्यू दे रहा हूँ। फ्रेंड्स, ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट करना और अच्छा लगा तो शेयर ज़रूर करना। Thank you friends.